आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग फ़ोन में App Permission Settings की कि कैसे आप किसी भी एप्लीकेशन की परमिशन को अलाउ या फिर डिनाई कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए आपको ओपन करना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स को। सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। आपको मिलेगा एक ऑप्शन ऐप्स के नाम से, और अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो सेटिंग्स में ओपन करने के बाद राइट साइड में एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा। सर्च पर आप क्लिक करिए। यहाँ पर आप सर्च कर दीजिए ऐप्स। ऐप्स को सर्च करने के बाद आपके सामने ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। उस पर आप क्लिक करके सेम पेज पर आ जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम ऐप्स पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपके फ़ोन के यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। सैमसंग की डिफ़ॉल्ट ऐप सेटिंग्स के लिए आप ऊपर क्लिक करिए सैमसंग ऐप सेटिंग्स पर। तो यहाँ पर हम नीचे एक एप्लीकेशन की परमिशन को बंद करेंगे। तो यहाँ पर हम व्हाट्सएप को सर्च कर लेते हैं। तो अगर आप भी व्हाट्सएप की परमिशन सेटिंग्स करेंगे तो सबसे नीचे जाना होगा और आपको नीचे की तरफ मिल जाएगा व्हाट्सएप। इस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा एक ऑप्शन नोटिफिकेशंस का, एक ऑप्शन आपको मिलेगा परमिशंस का। परमिशंस पर आप क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर परमिशन आपके सामने आ जाएंगी। जो आपने अलाउ की है वो नीचे आपको इस तरह से शो हो जाएंगी, जो आपने डिनाई कर रखी हैं वो आपको डिनाइड में शो हो जाएंगी। तो जैसे कि हम यहाँ पर व्हाट्सएप की माइक्रोफोन की परमिशन को ऑन करेंगे तो इस पर हम क्लिक करते हैं और एक ऑप्शन आएगा allow only while using the app, तो इसे आप सेलेक्ट कर लीजिए, यानी कि अलाउ कर दीजिए। किसी परमिशन को ऑफ करने के लिए तो जैसे कि हम कॉन्टैक्ट की परमिशन को बंद करेंगे तो अलाउड में आपको मिलेगा कॉन्टैक्ट। इस पर आप क्लिक करके इसे डिनाई पर सेलेक्ट करिए और इस तरह से आप वो परमिशन ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।